नमस्कार, मैं हूं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1Live पर। आइए नजर डालते हैं देश की मुख्य खबरों पर। महिला आरक्षण बिल को लेकर कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने केंद्र की मोदी सरकार पर हमला करते हुए दिया बयान कि पीएम ध्यान भटकाने का कर रहे हैं कार्य। महिला आरक्षण है अच्छा कदम, लेकिन इसमें लगाई गई दो शर्तें जिन्हें पूरा करने में लगेंगे बहुत साल। भाजपा को इन दोनों शर्तें को हटाकर आरक्षण को तुरंत करना चाहिए लागू। संसद के दोनों सदनों में महिला आरक्षण बिल पास होने के बाद दिल्ली स्थित बीजेपी मुख्यालय में शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गर्मजोशी से किया गया स्वागत। इस दौरान पीएम मोदी ने बीजेपी मुख्यालय में नारी शक्ति वंदन अभिनंदन कार्यक्रम को किया संबोधित। पीएम ने देश की महिलाओं को संबोधित करते हुए दी उन्हें बधाई। लैंड फॉर जॉब्स मामले में लालू परिवार की बढ़ती दिख रही है मुश्किलें। दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने लालू यादव, राबड़ी देवी, तेजस्वी यादव समेत सत्रह आरोपियों के खिलाफ जारी किया है समन। सभी को चार अक्टूबर को कोर्ट में पेश होने के दिए गए निर्देश। लैंड फॉर जॉब्स केस में तेजस्वी के खिलाफ चार्जशीट भी कोर्ट ने कर ली मंजूर, उनके खिलाफ भी चलेगा केस। पिछले दिनों हुई अतिवृष्टि से मध्य प्रदेश में सोयाबीन की फसल हो चुकी है बर्बाद। इंदौर जिले में दो लाख से ज्यादा हेक्टेयर में किसानों ने उगाई थी सोयाबीन की फसल, लेकिन उसमें से पचास हजार हेक्टेयर से ज्यादा फसल अतिवृष्टि से हो गई है बर्बाद। पीड़ित किसानों का है कहना कि एक तरफ मुख्यमंत्री शिवराज चौहान चुनावी तैयारी करते हुए निकाल रहे हैं जन आशीर्वाद यात्रा, दूसरी ओर किसानों की बर्बादी की ओर नहीं है उनका कोई ध्यान। लोकसभा विधानसभा में महिलाओं को तैंतीस फीसदी आरक्षण वाला बिल संसद से हो गया है पास। राज्यसभा में पक्ष में दो सौ चौदह और विपक्ष में नहीं पड़ा एक भी वोट। महिला आरक्षण बिल पास होने को पीएम मोदी ने बताया लोकतांत्रिक यात्रा में अहम क्षण। दिवाली से पहले देश भर में पटाखों के इस्तेमाल को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने दिया अहम आदेश। कोर्ट ने एक बार फिर दोहराया कि बेरियम को पटाखों में केमिकल के तौर पर इस्तेमाल की नहीं दी जा सकती इजाजत। पटाखा निर्माता कंपनियों ने कोर्ट से की थी इसकी मांग। अयोध्या में चलती ट्रेन में महिला सिपाही से बरबत्ता करने वाले आरोपी अनीश को एसटीएफ ने एनकाउंटर में कर दिया है ढेर। मुठभेड़ में पकड़े गए दो आरोपी, जबकि क्रॉस फायरिंग में एक दरोगा और दो सिपाही हुए हैं जख्मी। सावन मेले के दौरान चलती ट्रेन में महिला कांस्टेबल पर हुआ था हमला। जम्मू कश्मीर पुलिस ने आतंकियों की मदद करने के आरोप में सस्पेंड डीएसपी आदिल मुश्ताक को किया है गिरफ्तार। शेख आदिल पर आतंकवादी गतिविधि में शामिल एक आरोपी से पांच लाख रुपए रिश्वत लेने और एक अन्य पुलिस अधिकारी को फंसाने का है आरोप। राजधानी में पराली जलाने से होने वाले वायु प्रदूषण की रोकथाम के लिए दिल्ली सरकार हो गई है सख्त। पिछले साल की तरह इस बार भी खेतों में पराली गलाने के लिए खेतों में बायो डिकम्पोजर का किया जाएगा निःशुल्क छिड़काव। इसके लिए शुरू कर दी गई तैयारी। बायो डिकम्पोजर के छिड़काव के लिए ग्यारह टीमों का किया गया है गठन। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम धर्मशाला में अक्टूबर में होने वाले वनडे क्रिकेट विश्व कप के पांच मैचों के सफल आयोजन के लिए प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन की ओर से गठित की जाएगी कमेटियां। पूर्व में आईपीएल मैचों के दौरान एचपीसीए की ओर से करीब दस कमेटियों का किया गया था गठन। तो ये थी देश की अब तक की मुख्य खबरें। ऐसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए N1Live.